किसी ने पूछा कि मा बगेर कैसा लगता है जनाब जी कर देखो उजाले से भी डर लगता है कि कदम कदम पर खंजर रखेते मेरे अपनोंने पर इनीम खंजरों पर चलके मेरी माने मुझे पाला है एक नदी बरसात के पानी से खारी हो गई सोचते ही सोचते मेरी रातकारी हो गई और की थी जिसने परवरिश गेरों के बरतन माचकर आज वो ही मा कही बेटों पे भारी हो गई मेरी कलम बस अधूरा लिखती है क्योंकि इसे पता है मेरी अधूरी शायरी को मा ही पूरा करती है मेरी कलम बस अधूरा लिखती है क्योंकि इसे पता है मेरी अधूरी शायरी को मा ही पूरा करती है और मेरी दुआ सलाम नमस्कार कबूल करना यारो मेरी दुआ सलाम नमस्कार कबूल करना यारो ये दिवारे शिकायद कर रही है मा के जाने पर देखिये कि तुमने मुझे इतना पक्का क्यूं बनवा दिया अरे मा को दुखी देख मैं जड़ जड़ के रोना चाहती हूं और सुनो मेरी एक आखरी खोयश पूरी कर देना मुझे आदत हो गई थी उसके अर सुक और दुख में साथ रहने की जब उसकी कबर बनाओ तो मुझे मैं से कुछ हीटे निकाल कर उसमें लगा देना कि अब की बार तेरे लिए मैं पायल लेकर आऊंगा अब की बार घर मैं तेरे लिए पायल लेकर आऊंगा और दिलवाओंगा जो सबसे महंगी वाली चूड़ी बस मुझे जी भर के देखने के चक्कर में तेरे तवे पे जो जल गई थी रोटी पूरी सुन तेरी सारी उंगलियां तो ठीक है ना घर बार की छोड़ यह बता मा तू ठीक तो है ना मेरे दोदो कहने पर भी तू रोटिया डाल देती थी चार हर एक में रहता था तेरा प्यार तेरा दुलार तेरा संसार खाने में वैसी लज्जत तो शहर में नहीं मिलती पर जब भी तेरी कमी होती है मैं खालेता हूं तेरे दिये अचार अच्छा तुम बता रही थी वो चूला पुराना हो गया है अच्छा उसकी सब इंटे ठीक तो है न मा तू ठीक तो है न मा इसकी आखरी लाइन है देखना कि मेरे शर्ट का जो बतन ठीक है मेरे शर्ट का वो बतन ठीक है जो तुने टांका था तुमने नई साड़ी ली पुरानी वाली के पल्लू में बहुत जगा फांका था मेरे शर्ट का वो बतन ठीक है जो तुमने टांका था तुमने नई साड़ी ले ली ना पुराने वाले के पल्लू में बहुत सारा फांका था और मेरे जाते वक्त रोते रोते जो तेरा चश् उन चश्मे की दोनों काचे ठीक तो है ना? मा छोड़ना घरबार की बात इतना बता तू ठीक तो है ना? बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. कि खुदा को भी अंदाजा नहीं था कि मुझे कुछ यूँ सुनाई दिया होगा. कि खुदा को भी अंदाजा नहीं था कि मुझे कुछ यूँ सुनाई दिया होगा और जब कांधा दे रहा था मा की अर्थी को, तो कहने लगी कांधा किसी और को दे दे थक गया होगा. कांदा किसी और को देते ठक गया अगर कुछ खाया पीया भी है ये यूही समसान चलाया है कुछ खाया पिया भी है यह यूही समसान चलाया है और नालाई कितनी दूप हो यह नंगे पाउं चलाया है थाँ साण चलाइ तर नालाई नालाई पिर समय खाया है